उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में भस्म आरती देश भर के करोड़ों शिव भक्तों के आकर्षण का केंद्र मानी जाती है, लेकिन शुरू से ये बात सामने आती है कि जो भस्म आरती है उसमें दलाली होती है। कई लोग अनाधिकृत रूप से श्रद्धालुओं को लाते हैं, इसके एवज में उनसे राशि की वसूली की जाती है। लेकिन महाकालेश्वर मंदिर प्रबंध समिति अब हाईटेक इंतजामों के जरिए इस वसूली को रोकने जा रही है। दलाली प्रथा पूरी तरीके से खत्म होने वाली है। हमारे साथ महाकालेश्वर मंदिर समिति के प्रशासक गणेश कुमार धाकड़ जी हैं, जो कि एक नई टेक्नोलॉजी के जरिए, नए प्रयोग के जरिए मंदिर में जो भस्म आरती होने वाली है उसमें जो योग्य पात्र श्रद्धालु है उनको ही प्रवेश देने वाले हैं। सर, क्या तकनीक का अब इस्तेमाल हो रहा है महाकालेश्वर मंदिर में?
विगत 2 वर्ष पूर्व महाकालेश्वर मंदिर में आने वाले भस्मारती श्रद्धालुओं के लिए हाईटेक टेक्नोलॉजी के माध्यम से उनको सुरक्षा को देखते हुए एंट्री के व्यवस्था प्रबंध समिति के द्वारा की गई थी। उसके माध्यम से वर्तमान में फ्लिप फ्लैप बैरियर जैसा कि मेट्रो में होता है, उसके माध्यम से उनको फास्टैग हाथ में RFID tag के माध्यम से उनको फ्लिप फ्लैप बैरियर से ऐड करके उनको मेट्रो की तर्ज पर ही अपन मानव रहित इसको बनाकर हम अंदर प्रवेश देंगे। तो इससे जो छोटी मोटी शिकायतें भस्म आरती में मिल रही हैं वो बिल्कुल भी समाप्त हो जाएंगी और जो पात्र श्रद्धालु भस्म आरती का लाभ ले सकेगा।
उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर समिति द्वारा इस तरीके का एक टैग श्रद्धालुओं के हाथ में बांधा जाएगा, जिसके बाद श्रद्धालु, जो जेन्युइन श्रद्धालु है, जो पात्र श्रद्धालु जिससे अनुमति मिली है, केवल वही भस्म आरती में प्रवेश कर पाएगा। तो सर, ये कितने श्रद्धालुओं को प्रवेश के लिए अनुमति दी जाती है, अभी क्या प्रोसेस उसकी श्रद्धालुओं को आने वाले समय में उसका पालन करना पड़ेगा?
वर्तमान में जिन श्रद्धालुओं को भस्म आरती में अनुमति दी जाती है वो अपने टिकट्स के भस्म आरती टिकट के आधार पर ये जो RFID tag है वो लिंक रहेगा। इस टैग के माध्यम से ये टैग को फ्लिप फ्लैप बैरियर्स लगेंगे, वो रीड करेंगे, उसके बाद वो बैरियर खोलेंगे। एक बार रीड होने के बाद में वो द्वारा उनका उपयोग नहीं हो सकेगा। जिससे जो पात्र हैं, श्रद्धालु हैं, जो जिनकी प्रोटोकॉल के माध्यम से या आम जनता जो श्रद्धालु आ रहे हैं वो दर्शन ले रहे हैं, 3 महीने पहले जो ऑनलाइन दर्शन हुआ ना, तो वही श्रद्धालु अपने यहाँ दर्शन कर सकें।
तो सर, कितने श्रद्धालुओं को अभी प्रवेश भस्म आरती में मिलता है और उसकी क्या प्रक्रिया होती है?
दो प्रकार की प्रक्रिया है, कुछ पुजारी पुरोहितों की कुछ कोटा है, कुछ प्रोटोकॉल के माध्यम से देते हैं। आम जनता को हम लोग भस्म आरती में अनुमति देते हैं, जो जिनके ऑनलाइन दर्शन आम जनता को नहीं हो पाते, ऑफलाइन भी मंदिर की तरफ से हम लोगों ने भस्म आरती दर्शन की व्यवस्था की गई है।
महाकालेश्वर मंदिर में श्रद्धालुओं को लेकर जो दलाली होती है उसमें सुरक्षा कर्मी के साथ साथ नगर जो सेवा है, नगर सैनिक है, वो भी पकड़े जा चुके हैं। कुल मिलाकर खाकी वर्दी को लेकर भी कई बार आरोप प्रत्यारोप लगे। मंदिर समिति के सदस्य हमारे साथ हैं। सर, ये जो नई प्रक्रिया चालू हो रही है, इससे क्या लाभ मिलेगा श्रद्धालुओं को?
इससे लाभ यह मिलेगा आम श्रद्धालुओं को कि जो आस्तिक जो मतलब श्रद्धालु जो मतलब आस्था का केंद्र बिंदु है हमारे यहाँ का, उनको मतलब जो है हाईटेक सुविधा के अंदर हम जो है टैक्स सिस्टम लागू करने जा रहे हैं, मतलब बैरियर लागू करने जा रहे हैं, जिससे आम श्रद्धालुओं का शोषण रुके, जो कि उनकी भावनाओं से खिलवाड़ करने वाले यहाँ के जो स्थानीय कुछ लोग हैं, जो दलाल टाइप हैं, जो पैकेज के रूप में उनसे पैसा वसूल करते हैं बाहर के आने वाले दर्शनार्थियों से, उस पर हम प्रतिबंध लगाने के लिए पूर्ण कटिबद्ध हैं।
सर, पूर्व में कई बार खाकी वर्दी से जुड़े लोग भी यहाँ पकड़े जा चुके हैं। महाकाल मंदिर सुरक्षाकर्मी जो समिति के सुरक्षाकर्मी वो भी पकड़े जा चुके हैं। तो क्या लगता है आपको कि आने वाले समय में इस पर पूरी तरह प्रतिबंध लग जाएगा?
नहीं, अभी क्या है, देखिए 100 लोग काम करते हैं, 100 में से मतलब जो है 95 बेईमान नहीं होते, 5 लोग अपनी खराब आदतों के कारण मतलब पूरे मंदिर के माहौल को खराब करते हैं। उन 5 लोगों को हम चिन्हित कर रहे हैं, वो चिन्हित करके उनको समय समय पे कार्रवाई की जाती है, उनको बाहर किया जाता है। और मतलब क्योंकि ये तो उसका हिस्सा है, कहीं ना कहीं मतलब 10 लोग में से एक व्यक्ति अगर खराब निकलता है तो उसमें से मतलब 9 को तो हम खराब नहीं कह सकते, है ना।
सर, इसमें सबसे बड़ी बात है कि जो मानव श्रम है वो भी बचेगा और किसी प्रकार की गड़बड़ी नहीं होगी, तो मंदिर समिति को कोई आर्थिक लाभ भी पहुंचेगा नई व्यवस्था से।
नहीं, बिल्कुल, जो पात्र श्रद्धालु हैं, जो वास्तव में जो आ रहा है, अभी क्या होता है कि उदाहरण के लिए 1600 टिकट बने तो क्या होता है कि 200 टिकट होते हैं तो कहीं अनाधिकृत रूप से या किसी दूसरे तरीके से उदाहरण दे रहा हूँ, तो वो सब रुकेंगे। तो मंदिर को 1600 टिकट जो पात्र हैं तो उससे मंदिर समिति को लाभ भी होगा।
और उसके अलावा सर, मानव श्रम जो
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, मानव रहित कर देंगे तो श्रम भी बचेगा और टेक्नोलॉजी सिस्टम फुल प्रूफ रहेगा। इससे क्या होता है कि व्यक्ति उसका छेड़छाड़ भी नहीं कर पाएंगे।
उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में आने वाले समय में जो श्रद्धालु आएंगे, यदि वे योग्य है, पात्र है, उन्हें अनुमति है, तो ही वे भस्म आरती में शामिल हो पाएंगे, अन्यथा वे भस्म आरती में किसी भी तरीके से अनाधिकृत रूप से दलालों के माध्यम से प्रवेश नहीं पा पाएंगे। उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में भस्म आरती के प्रवेश को लेकर जो हाईटेक इंतजाम होने वाले हैं, वो इसी द्वार से जो श्रद्धालु प्रवेश करेंगे उन्हें उसी प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा। उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर से इसी मार्ग से श्रद्धालु आते हैं और इसी मार्ग से श्रद्धालु आने के बाद जो अंदर प्रवेश करते हैं। उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में प्रतिदिन लगभग 1600 से ज्यादा श्रद्धालुओं को भस्म आरती की अनुमति मिलती है, लेकिन कई श्रद्धालु इसी रास्ते के जरिए अनाधिकृत रूप से अंदर प्रवेश कर जाते हैं। ऐसे श्रद्धालुओं को रोकने के लिए महाकालेश्वर मंदिर समिति की ओर से हाईटेक इंतजाम किए जा रहे हैं। जिस प्रकार से मेट्रो ट्रेन में श्रद्धालुओं के आवागमन को लेकर बारकोड व्यवस्था के माध्यम से प्रवेश दिया जाता है, उसी व्यवस्था के तहत महाकालेश्वर मंदिर में बारकोड व्यवस्था के जरिए श्रद्धालुओं को प्रवेश दिया जाएगा। जब श्रद्धालु इसी हाल से गुजरेंगे तो उन्हें जो मशीन है उसके ऊपर बारकोड लगाना होगा और जब बारकोड वो लगाएंगे तो मशीन का गेट खुल जाएगा और श्रद्धालु अंदर प्रवेश कर पाएंगे। सबसे बड़ी बात है कि इस बारकोड व्यवस्था में इस बात का भी ध्यान रखा गया है कि एक बारकोड से दो बार श्रद्धालु प्रवेश नहीं कर सके। इसी को लेकर मंदिर समिति की ओर से बड़े व्यापक इंतजाम किए जा रहे हैं। आमतौर पर दिन के समय ये जो परिसर है वो खाली रहता है, लेकिन जब रात्रि के समय भस्म आरती होती है तो इसी मार्ग के जरिए श्रद्धालु अंदर प्रवेश करते हैं। Vikram Singh Jat, ABP news, Ujjain.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.